फ्रेंस मेरे हर वीडियो में मैं आपको कुछ नया सिखाने की कोशिश करता हूं लेकिन मेरे इंस्ट्रक्शन्स वही पुराने हैं कि जो भी है आपको याद करना है ऐसे क्यूं करना है यह जानने के लिए आपको मेरे स्टार्टिंग के वीडियो देखने पड़ेंगे अगर आप इंस्ट्रक्शन्स फॉलो कर रहे हो तो अपने अंग्रेजी में सुधार आपकुछ देख सकते हैं तो चलिए शुरुवात करते हैं कि पहले वट दू यू मीन भाई यू हैव पुट आन यू हैव पुट आन का मतलब क्या होता है इसका अंसर में आपको वीडियो के एंड में दूंगा दा वर्ग फोर तोड़ी वीडियो इस ट्रॉल तो वक पर प्लेजर तो वक लीजरली सॉंटर तहलना चहल कदम टेकिंग ए स्ट्रॉल आप्र फूड इस गुट फोर डिजर्शन खाने के बाद तहलना पाचन के लिए अच्छा होता है माई पैरेंट्स गो फोर ए स्ट्रॉल इन दे इवनिंग मेरे माता पिता शाम को तहलने जाते हैं तरुन जोड़ा पार्क में हातों में हाट डाल कर चहल कदमी कर रहा था सुनील सजेस्टेट टू स्ट्रॉल अलोंग दबीच वाइल चैटिंग सुनील ने बातें करते करते समुंदर के किनारे टहलने का सुझाओ दिया आज के जो हमारे question answers है वो है exercise related do you usually exercise ? क्या आप अक्सर वर्जिस करते हो ? कसरत करते हो ? yes I do doing exercise is one of my good habits हां मैं करता हूं वर्जिस करना मेरी अच्छी आदतों में शामिल है how often do you exercise ? आप कप-कप कसरत करते हो ? I go jogging almost everyday before breakfast मैं हर दिन नास्ते से पहले दौर लगाने जाता हूं what type of exercise do you do ? आप किस प्रकार की कसरत करते हो ? I do jogging and yoga मैं दौर लगाता हूं और योग करता हूं where do you exercise ? आप कहां वर्जिस करते हो ? at a nearby park there are some exercise machines for people to use घर के पास ही एक पार्क में वहां पर कुछ वर्जिस के साधन है उप्योग के लिए what benefits can you get from exercising ? वर्जिस के क्या लाम है ? well a lot exercise helps to reduce fat and build muscles it also keep me awake mentally the whole day काफी हैं वर्जिस से आपकी चर्बी कम होती है और आपके इसनायों बनते हैं इससे मैं दिन बर चुस्त और दुरुस्त रहता हूं what if people don't do enough exercise ? अगर लोग परियाप्त वर्जिस नहीं करेंगे तो क्या होगा ? obviously they will gain weight fast and become obese यकीनन उनका वजन बढ़ जाएगा और वे मोटे हो जाएगे ये थे हमारे कुछ exercise related questions और answers दोस्तों very noisy बहुत जोड़दार आवाज इसके लिए इंग्लिश में एक वर्ड क्या होगा ? तो आप कह सकते हैं deafening deafening यानि की बहरा कर देने वाला the music played by the revealers was deafening जो मजा करने आये थे वो इतने जोड़ से music बजा रहे थे की बहरे होने जैसे हो रहा था वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपसे पूछा था what is the meaning of you have put on और इसका meaning है you look fat your weight has increased आपका वजन बढ़ गया है आप मोटे हो गये हो तो कोई आपको ऐसा न कहे इसके लिए exercise करते रहिए friends अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे like कीजिए और मेरा को important वीडियो आपसे miss न हो जाए इसके लिए इसे subscribe कीजिए और वादा कीजिए कि आप मेरे दिये गया instructions follow करोगे thank you keep learning have a nice day okay